एक समय ही भोजन बनाते हैं, एक समय ही भोजन बनाते हैं, एक समय ही पाते हैं महाराज जी, क्योंकि एक समय इसलिए पाते हैं कि एक समय क्योंकि भजन में भक्ति में समय कम मिलता है, इसलिए वो एक समय पाते हैं और बाकी समय पूरा भजन और भक्ति में लगा देते हैं। मैं बताता हूँ, छोटी सी बैटरी है जो हमारी बाइक में होती है ना, उतनी छोटी बैटरी है और ये छोटा सा सौर प्लेट है, जैसे आप देख पा रहे हो, इतना सा, जिससे नॉर्मल रात को बल्ब जला जाता है।
जहाँ एकांति, शांति और भक्ति हमें प्रदान मिला। ठाकुर जी ने हमें भक्ति और सेवा का बहुत अच्छा ही मौका दिया, जो कि हम अपने कार्यों में लगे रहते हैं और 24 घंटा अपने सेवा में ठाकुर जी की और अपने नित्य क्रिया में लग करके अपनी सेवा को 24 घंटा में अपना समापन करते हैं।
साथियों नमस्कार, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका साथी मैं kanhaiya sharma. जैसे कि आपको लगातार दिव्य त्यागी तपस्वी संतों के दर्शन करा आ रहा हूँ, आप दर्शन कर पा रहे हैं और आपकी सभी के सहयोग से ये धर्म की यात्रा चल रही है। और जो संतों के दर्शन करा रहा हूँ, उन्होंने इस घनघोर जंगल में आप देख पा रहे हैं, पास में एक नदी झरना चल रहा है और उसी के बीच में इन्होंने जो फलदायी पेड़ पौधे लगाए हैं, और एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, बीस नहीं, सौ से अधिक फलदायी पेड़, और वो भी इतने बड़े बन गए कि इनकी बात करें तो कम है। इनकी सत्संग लेंगे, इनके दर्शन करवाता हूँ और दुर्लभ दर्शनों के साथ आज हम जा रहे हैं उन संतों के पास। आप भी हमारे साथ चल रहे हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, पहले कर दो, ये लाल बटन दिखाई दे रहा है ना ऐसा नीचे, वो दबा दो। अगर कर रखा है इसलिए हृदय की गहराई से धन्यवाद करता हूँ, अगर नहीं किया हुआ कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। मैं पहले नहीं बोलता था, आजकल बोल रहा हूँ, क्यों पता है? पता है नहीं, क्योंकि मैं मेरे हौसला तेज हो जाए, बढ़ जाए थोड़ा सा। आप भी चाहते हो ना हौसला बढ़े, और संतों की सेवा रोकनी नहीं चाहिए, ध्यान रखना। कर रहे हो। अगर कोई मेरे से संपर्क भी करना चाहता है, व्हाट्सअप नंबर दिए हुए हैं, मैसेज कर देना, मैं आपसे जल्दी संपर्क करूंगा। फ़ोन ज़्यादातर बंद रहता है, क्यों उसी फ़ोन से तो वीडियो बना रहा हूँ, तो बंद ही रहेगा ना। आ जाओ,
बड़ा वाला बैटरी कल बिल्कुल चार्ज नहीं हुआ था, शाम में जलने के लिए तैयार नहीं था, तो वो दूसरा बैटरी जला, दूसरा बैटरी जो है सो लगा के रात में किसी तरह से जलाया। ठाकुर ठाकुर जी को चढ़ा दीजिए अपने हाथ से।
आ जाओ विष्णु।
उनकी ठंडी भी कपड़ा आ गई, अब हमको लाना नहीं पड़ेगा। हाँ, उसी जगह रख दीजिए। जय हो ठाकुर जी, कामतानाथ जी महाराज की जय।
राम राम सीता राम सीता।
साथियों, मैं आपको महाराज जी के पहले कुटिया और ठाकुर जी के दर्शन कराता हूँ। आजा विष्णु। जैसे आप देख पा रहे हैं, पहले जैसे ये अंदर थोड़ा सा लोहे की है और जैसे आप देख पा रहे हो राम दरबार है, हनुमान जी है और ये जो शालिग्राम जी दिखाई दे रहे हैं आपको, कम से कम यहाँ चालीस से पचास शालिग्राम जी भगवान है, जैसा आप देख पा रहे हो। और यही इन्हीं की महाराज जी सुबह और शाम इन जो पूजा होती है, सबके तिलक करना, स्नान करना, जो विधान होता है वो सभी करते हैं। सबको प्रसाद पिलवाना, सबको प्रसाद पावाना, जैसे आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पर ही चारों तरफ से एक बार विष्णु दिखाना, कोई ऐसा विशेष नहीं है, हालांकि चारों तरफ से। और यहीं पर महाराज जी विश्राम करते हैं, जैसे आप देख पा रहे हो यहीं पर महाराज जी विश्राम करते हैं। और ये छोटा सा बारिश के मौसम में जब लकड़ी थोड़ी सी भीग जाती है या कोई ऐसा मौसम होता है जिसमें लकड़ी नहीं मिलती, तो उस समय छोटा सा गैस रखा हुआ है। हालांकि ये कभी कभार महाराज जी जैसे एक संतों के यहाँ पर मैंने अधिकतर देखा है, एक समय ही भोजन बनाते हैं, एक समय ही भोजन बनाते हैं, एक समय ही पाते हैं महाराज जी। क्योंकि एक समय इसलिए पाते हैं कि एक समय क्योंकि भजन में भक्ति में समय कम मिलता है, इसलिए वो एक समय ही पाते हैं और बाकी समय पूरा भजन और भक्ति में लगा देते हैं। और अगर भोजन में ही समय लग जाएगा तो तीन चार घंटे लगते हैं, फिर उनको संभालने में लगता है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। तो इसके देखते हुए भजन में ज़्यादा समय कैसा लगता है, इसी प्रकार इन संतों की यहाँ पर होती है कि एक समय भोजन प्रसाद पाके अब ज़्यादा से ज़्यादा भक्ति भजन कर सकें। और जैसे ऊपर टीन सेट लगा हुआ, ऐसी बात नहीं है, देख पा रहा हूँ। हालांकि हम सोच रहे हैं कि अंदर गर्मी कैसे, बहुत सारा उनका कन्हैया तूने लोहे की पिंजरे की तरह कुटिया बना रहा है तो इसमें नुकसान होगा। जैसे महाराज जी का मैं बताऊंगा आपको सब सभी को, इसमें ये जाली लगी है, पीछे प्लास्टिक है चाहे फाइबर है, तो उसको खोल भी सकते हैं। जैसे गर्मी का मौसम है उसको खोल दिया, इसको रख लिया तो हवा भी आ जाएगी। सर्दी में उसको ढक दिया तो हवा नहीं आएगी, तो ठंड नहीं आएगी, ऐसा विधान है। बाहर पेड़ पौधे ले ले। ये जो भाई है यहाँ पर पानी लाके पेड़ पौधों को देते हैं। क्या नाम है आपका? नाम क्या है आपका? आकाश नाम है।
हाँ।
इस यहाँ पर जो झरना बहता है, हम जैसे पिछले वीडियो में देखा था जिसको हम पार करके आए थे, उसी झरने में से ये पानी लेके आते हैं अब पेड़ पौधों को देने के लिए। और पेड़ पौधों की ये पानी में सेवा करते हैं। महाराज जी की यहाँ पर जब आवश्यकता होती है तो बड़ा सेवा भावी है ये।
और यहाँ पर छोटी सी लाइट तो आपको पता है नहीं, तो मैं बताता हूँ, छोटी सी बैटरी है जो हमारी बाइक में होती है ना, उतनी छोटी बैटरी है। और ये छोटा सा सौर प्लेट है, जैसे आप देख पा रहे हो, इतना सा, जिससे नॉर्मल रात को बल्ब जला जाता है। लेकिन मैं सभी से कहूँगा, अगर कोई भाई यहाँ जंगल में जो संत रहते हैं उनके लिए जो लाइट या बैटरी और सोलर प्लांट की व्यवस्था कर सकता है, तो भाई एक बार वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लेना, जो आप नीचे नंबर दिए उसमें सेव कर सकते हो। एक जैसे हो सकती है पैंतीस एम्पियर की या कोई ऐसा बैटरी होता है, और एक सोलर प्लांट होता है जो आप उसके अनुसार मैं आपको राय दे दूंगा। व्हाट्सएप मैसेज कर देना, स्क्रीन पर नंबर दिए गए। अगर आप महाराज जी या कहीं संतों के सोलर प्लांट लगाना चाहते हो तो स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर दिए, उस पर जानकारी ले सकते हो, पूरी आपको जानकारी मिल जाएगी। और भाइयों को यही कहूँगा, अगर कोई करना चाहे अपनी स्वयं इच्छा से करना, अगर नहीं कर सकते हो अपने धर्म की यात्रा को फॉलो कीजिए, घर बैठे हनुमान चालीसा, श्री रामचरितमानस का पाठ कीजिए, मेरे लिए वही सेवा है। ये तुलसी लगाई महाराज ने। महाराज जी यहाँ पर कौन कौन से पौधे आपने यहाँ पर लगाए हैं?
यहाँ पे मैंने आम का वृक्ष लगाया है, पीपल का वृक्ष लगाया है, पाकड़ का है, बट का है, नींबू है, सम्मी का पेड़ है, बेल का पेड़ है, तुलसी जी हैं, पांच रंग का फूल है। फूल का नाम मोगरा है, चांदनी है, गेंदा है, रात रानी है और ए, क्या कहते हैं उसको, गोरिल्ला है।
अच्छा अच्छा अच्छा। जैसे और महाराज जी ने सभी पेड़ों को, विष्णु इधर आना दिखाना, महाराज जी ने सभी पेड़ों को मैं किस प्रकार इन्होंने सुरक्षित किया वो दिखाता हूँ। ये आम का है ना, ये कौन सा आम है?
हाँ, आम का दशहरी आम, सब आम दशहरी।
दशहरी आम। साथियों जैसे कि महाराज जी ने पेड़ों को इस प्रकार जाली से ढका है क्योंकि यहाँ जंगल है और जंगली जानवर भी है और प्लस बंदर है जो आपको पता है शैतान होता ही है। <laughs> तो वो उनसे थोड़ा सा सुरक्षा देने के लिए एक इनकी उम्र होती है निर्धारित, जब तक इनकी उम्र होती है अपने आप पर निर्भर हो जाते हैं, यानी पानी देने की आवश्यकता नहीं होती, तब तक इनको केयर करनी होती है। जैसे हमारा बच्चा जब तक बड़ा होके अपने पैरों पे खड़ा नहीं हो जाता तब तक पिता उसको सहारा देता है, जब संभल जाता है तो पिता उसको सहारा देना बंद कर देता है, जिससे वो अपने पैरों पे खड़ा हो जाता है। उसी प्रकार पेड़ों में होता है कि पेड़ अपने आप जैसे बड़ा इस प्रकार, अब इन पेड़ को पानी की आवश्यकता नहीं है, जैसे बड़े बड़े पेड़ देख उनको पानी की आवश्यकता ही नहीं है, अपने आप ये ज़मीन से लेना लग जाते हैं। लेकिन ये छोटे होते हैं, छोटा जीव छोटा पौधा सब में एक समानता। बहुत सारी दूर दूर तक महाराज जी ने पौधे लगे हैं, बहुत दूर दूर तक लगे हैं। साथियों जैसे कि आपकी महाराज जी की बाहर से एक बार कुटिया दिखा देना विष्णु, ये बाहर से आप कुटिया देख पा रहे हो।
महाराज जी मेरी तरफ से देखने वाले समस्त भक्तों की तरफ से आपके चरणों में प्रणाम।
जय।
महाराज जी आपका शुभ नाम?
मेरा शुभ नाम मदन मोहन दास जी।
अच्छा महाराज जी, आप इस जंगल में कब से हैं?
हम इस जंगल में 2012 में आए थे,
अच्छा,
ये 2022 चल रहे हैं,
हाँ, ग्यारह साल हुए।
ग्यारह साल हुए।
अच्छा, तो महाराज जी जैसे कि आपने यहाँ ग्यारह सालों में इस जंगल में क्या अनुभूति प्राप्त की या इस जंगल में क्या एहसास, क्या आपने महसूस किया?
इस जंगल में ग्यारह साल होने जा रहा है और मैंने यही महसूस किया इस जंगल में यहाँ पर सारी क्रिया को अपने हाथों से अकेलेपन में रह करके करके और ये महसूस किया जहाँ एकांति, शांति और भक्ति हमें प्रदान मिला। ठाकुर जी ने हमें भक्ति और सेवा का बहुत अच्छा ही मौका दिया, जो कि हम अपने कार्यों में लगे रहते हैं और 24 घंटा अपने सेवा में ठाकुर जी की और अपने नित्य क्रिया में लग करके अपनी सेवा को 24 घंटा में अपना समापन करते हैं। और उसके बाद हमें कहीं कोई ऐसा समय नहीं मिलता है जो कि मैं कहीं जा कर के अपना एक मिनट भी समय को व्यर्थ गंवाऊं।
अच्छा
ये अनुभूति हमें यहाँ पे मिली और जिससे कि हमारा मन पूरी तरह से भगवान में समर्पित है।
महाराज जी, जैसे कभी क्या आपको यहाँ पर ठाकुर जी के, राम जी के या हनुमान जी के दर्शन हुए कभी?
नहीं, अभी तक नहीं हुए हैं, अभी तक हुए नहीं हैं, लेकिन एक दिन ग्यारह साल के अंदर में हमें स्वप्न के माध्यम से, स्वप्न में हमने उनका स्वरूप को देखा।
अच्छा, किस प्रकार स्वरूप दिखता है, क्या वर्णन?
माने ऐसा मनुष्य के रूप में स्वरूप दिखा और बिल्कुल वैसे ही वेशभूषा, माने सुंदरता का तो कुछ वर्णन ही नहीं किया जा सकता है। हल्का एक झलक दिखा और उसके बाद मेरा दो मिनट के बाद मेरी नींद खुल गई। तो देखता हूँ कहीं कुछ नहीं, तो फिर तो यही मंदिर है, यही ठाकुर जी हैं। तो फिर मैंने इसका सुबह पर जो है सो इसका अनुकरण किया कि भाई ऐसी दिव्य मूर्ति तो भगवान का ही हो सकता है, दूसरे का स्वरूप नहीं हो सकता है।
और महाराज जी की मैंने कुटिया के दर्शन करवाए, महाराज जी की पूजा के मैं दर्शन करवाऊंगा आपको पूरा, और महाराज जी के पेड़ पौधों की भी मैंने दर्शन करवाए और करवाऊंगा आपको। तो आपको किस प्रकार लगी महाराज जी कुटिया, महाराज जी के विचार और महाराज जी ने जैसे अपने जीवन का अनुभव बताया, वो महाराज जी सीधे और सरल है, सत्य बोलने वाले हैं, जो है कोई ऐसे नहीं कि मुझे ये हुआ मेरे ये हुआ, मतलब सीधा सरल शांत स्वभाव के और सेवा भावी है। जब महाराज जी को कल हमने मना किया, महाराज जी प्रसाद, महाराज जी ने ज़बरदस्ती इतना सुंदर, इतना कहूँगा ठाकुर जी का जो भोग प्रसाद मिला, और यहाँ का वर्णन मैं शब्दों में नहीं कर सकता। और जैसे कहूँगा, जब भी कोई भी संतों के पास जाए, गुरु के पास जाए या देवताओं के मंदिर जाए या कहीं पर अपनी बहन के घर भी जाए तो खाली मत जाना। सभी से कहूँ खाली मत जाना प्लीज़, ये दान है, चाहे भाव की फूल की पंखुड़ी ले जाना। फिर मिलते हैं नए संत महात्मा के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं, जय सीताराम, हे जय गुरुदेव। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर देना। और जो भी भाई हमारी संपर्क करना चाहता है, स्क्रीन पे व्हाट्सअप नंबर है, मैसेज करके संपर्क कर सकता है। प्रणाम।